AquaTreat में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। नमस्कार। Bacterial disease columnaris आज का टॉपिक है। काफ़ी भयानक रोग होता है, मास मॉर्टेलिटी करता है। तो शुरू करते हैं। Here we go to our first slide. Disease का नाम है columnaris disease और मास मॉर्टेलिटी के लिए जाना जाता है। सेकंड नंबर पे है आफ्टर एरोमोनास का जो सेप्टिसीमिया disease है। इसके अन्य नाम है cotton mouth disease, cotton wool disease. इसमें थोड़ा ध्यान दीजिए कि ये फंगस से होने वाले जो कॉटन वूल disease है उससे ये भिन्न है, ये बैक्टीरिया के द्वारा होता है। Saddleback disease काफ़ी कैरेक्टरिस्टिक नाम है। इसमें मछली के पीठ पर दोनों तरफ जो है एक अच्छा खासा वाइट कलर का बैंड बन जाता है। बैक्टीरिया द्वारा ये बीमारी होती है और संक्रामक रोग है। बैक्टीरिया का नाम है Flavobacterium columnare. ये एरोबिक बैक्टीरिया है, यानी कि इसको अपना जीवन यापन करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, रॉड शेप्ड होता है। ये एरोबिक को भी अब हम आपको बताते हैं कि किस तरह से ये भिन्न है। जो पिछला बैक्टीरिया था एरोमोनास, वो एन एरोबिक बैक्टीरिया है, यानी कि उसको अपना क्रियाकलाप और जीवन यापन करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती। बॉडी सरफेस ये ख़राब करता है और तमाम पैचेस, लीजन और सोर्स बन जाते हैं। गिल्स को पूरा गला देता है, मसल्स को इफेक्ट करता है और सभी उम्र की मछलियों पर यह बराबर तरह से अटैक करता है। साइन एंड सिम्टम्स में देखिए, जो मछलियों के फिन्स होते हैं वो बिल्कुल पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो जाते हैं। इर्रेगुलर वाइट या ग्रे कलर के पैच पड़ जाते हैं स्किन पर, जो छिछले घाव में भी बदल सकते हैं। पंखों पर भी ये हो सकता है, पीले रंग का भी हो सकता है, हल्के ब्राउन कलर का भी हो सकता है। गिल्स को ख़राब करते हैं, पूरी तरह से गला देते हैं, उसमें लीजन बन जाता है तो उसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है, मछली को सांस लेने में दिक्कत होती है। और characteristic white saddle back lesion भी इसके ऊपर बनता है, जो दूर से ही पहचाना जाता है, वहीं से पता लग जाता है कि ये columnaris disease है। मछलियाँ काफ़ी लिथार्जिक हो जाती हैं, सुस्त हो जाती हैं, खाना नहीं खाती क्योंकि उनको भूख ही नहीं लगती, और वो सतह पर आकर पानी के लगातार सांस लेती रहती हैं क्योंकि उनके गिल्स ख़राब हो चुके होते हैं और धीरे धीरे उनकी डेथ हो जाती है। ये तस्वीर देखिए, यहाँ पर गिल्स को कितने बुरी तरह से इसने इन्फेक्ट कर रखा है। येलो कलर का मतलब है हैवी इन्फेक्शन, यहाँ पर म्यूकस है और बैक्टीरिया का हैवी इन्फेक्शन है। ये सैडल बैक है। सैडल बैक जैसा कि हमने बताया बड़ा कैरेक्टरिस्टिक ये इसका सिम्टम है। मछली के ऊपर ये दिखता है और ये इसकी एक छोटे से पिन पॉइंट की तरह वाइट कलर इसका शुरुआत में होता है, जो बहुत जल्दी एक वीक के अंदर ही पूरा एक बैंड का रूप ले लेता है। एक वीडियो हम लोग ने रिकॉर्ड किया है, ये हमारे यहाँ का है। देखिए मछली कितनी सुस्त है, धीरे धीरे तैर रही है और इसके ऊपर आप वाइट बैंड देखिए। ये जापानी पुट्टी नाम की मछली है, उसका फिंगरलिंग है हमारे यहाँ। हम लोगों ने इस मछली को अलग रख दिया है।
तो ये रहा कैरेक्टरिस्टिक सैडल बैक लीजन। इसको आप कहीं देखें तो आप तुरंत समझ जाइए कि columnaris disease है। और cotton mouth disease यहाँ पर ऐसे दिखेगी ये, इसमें येलो कलर भी हो सकता है, म्यूकस भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर फंगल नहीं है ये, इसलिए यहाँ पर हाइफी और बाल की तरह लटकने वाले स्ट्रक्चर यहाँ पर नहीं दिखेंगे। Cotton mouth disease ये बैक्टीरियल है। गिल्स को देखिए कितनी बुरी तरह से प्रभावित किया, पूरा गिल ब्राउन कलर का हो गया है, इसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। हैवी इन्फेस्टेशन है यहाँ पर इस बैक्टीरिया का। ये सैडल बैक डिजीज़ का आप देखिए कितनी जगह असर है और ये लेटर स्टेज हो गई है यहाँ पर, इसमें घाव भी आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी गिल आप देख सकते हैं बुरी तरह से डैमेज है और मछली में यहाँ पर सोर्स बन चुके हैं, ओपन सोर्स बन चुके हैं। इतना हैवी इन्फेक्शन है यहाँ पर और देर हो चुकी है। <clears throat> स्ट्रेसफुल कंडीशन जितनी भी है वो सब फेवर करती हैं columnaris disease के लिए, और गुड ऑक्सीजन भी फेवर करता है। एक्चुअली गुड ऑक्सीजन जो है वो मछलियों के लिए तो अच्छी कंडीशन प्रस्तुत करता है, लेकिन ये गुड ऑक्सीजन जो है ये एरोबिक होने के नाते ये बैक्टीरिया के लिए भी बहुत अच्छी कंडीशन पैदा करता है, जिसमें बैक्टीरिया अच्छी तरह से फलते फूलते हैं और खूब तरह अच्छी तरह से इन्फेक्ट करते हैं दूसरी और मछलियों को। इनका जो संक्रामक जो कैरेक्टर है वो अच्छे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बाकी high ammonia, high nitrite, high water temperature, इन सब से भी ये बीमारी बढ़ती है। पुअर रेडॉक्स पोटेंशियल होता है या मिनरल की कमी हो, कैल्शियम मैग्नीशियम की, तो भी मछली को जो ऑस्मो रेगुलेशन यानी परासरण नियमन जिसको बोलते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें जो मछली के अंदर का जो फ्लूइड है यानी कि जो <clears throat> तरल पदार्थ है उसका ऑस्मोटिक प्रेशर या परासरण द्राव का नियंत्रण और उसमें आयनिक बैलेंस को जो मेंटेन करना करती है मछली, उसको ऑस्मो रेगुलेशन बोलते हैं। और ये कैल्शियम, मैग्नीशियम तथा अन्य साल्ट्स के कंसंट्रेशन पे बहुत डिपेंड करता है। तो अगर रेडॉक्स पोटेंशियल पुअर है, इस पर हम एक अलग से वीडियो बना देंगे, तो मछली के सतह से आके ये बैक्टीरिया अच्छी तरह से चिपकेंगे और बैक्टीरिया जो है बीमारी को अंजाम देंगे। रफ हैंडलिंग, मैकेनिकल इंजरी और क्राउडिंग, ये सब चीज़ें, भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा मछली आप रखे हुए हैं, इन सब की वजह से भी ये बीमारी बढ़ती है। पुअर वाटर क्वालिटी जब हो जाएगी तो फिर ये भी बैक्टीरिया अच्छी तरह से नहीं रह पाएगा, क्योंकि इसको पुअर वाटर क्वालिटी में अच्छी तरह से पनप नहीं पाता है। ये पिछले वाले बैक्टीरिया के विपरीत है ये कैरेक्टर।
ट्रीटमेंट जो है वो पिछले वाले जो बैक्टीरिया है एरोमोनास उसी की तरह है, क्योंकि दोनों के सिम्टम्स भी काफ़ी मिलते हैं और एक बार डायग्नोसिस कंफर्म हो जाए, पता चल जाए पीसीआर से और हिस्टोपैथोलॉजी से कि ये बीमारी है, तो फिर आप इसको पॉन्ड को सैनिटाइजेशन करिए पोटेशियम परमैंगनेट से दो मिलीग्राम पर लीटर या टू पीपीएम से, और सिफेक्स भी डाल सकते हैं एक litre per hectare metre depth के हिसाब से। ये आईसीआर की सीफा संस्था ने बनाया है और पानी के सैनिटाइजेशन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, बाज़ार में उपलब्ध है, आसानी से मिल जाता है। एंटीबायोटिक के नाम पर ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन दी जा सकती है या टेट्रासाइक्लिन भी दी जा सकती है, 75 मिलीग्राम केजी पर केजी फिश बायोमास के हिसाब से आप तीन कितनी इंटेंसिटी के हिसाब से आप दे दीजिए सात से दस दिन तक, और उसके बाद बेचने से पहले एक इकतीस दिन का विड्रॉल पीरियड भी रखिए। और ड्रग देते समय यूएसएफडीए की या गवर्नमेंट की गाइडलाइंस का पालन करिए और उसी के अनुसार इसकी दवा दीजिए। ये ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन का एक ब्रांड है, आप टेरामाइसिन भी दे सकते हैं, क्योंकि ये जो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन और टेट्रासाइक्लिन है ये दोनों ही टेरामाइसिन ग्रुप की ही एंटीबायोटिक है। प्रिवेंशन हमेशा से ही बेटर रहता है, आप प्रिवेंशन करिए, बीमारी को आने ही न दीजिए, वाटर क्वालिटी को अच्छा रखिए, वाटर में हार्डनेस आप अच्छा रखेंगे, कैल्शियम मैग्नीशियम के जो कंसंट्रेशन है और अन्य साल्ट सोडियम वगैरह के भी वो 50 ppm के आसपास रहें तो ऑस्मो रेगुलेशन बहुत अच्छी तरह से होगा और जो मछली है वो बैक्टीरिया को अपने से दूर भगा देगी और उसे सरफेस से चिपकने ही नहीं देगी। एल्कलिनिटी 100 ppm रखिए कैल्शियम कार्बोनेट की, और पीएच 7.5 रखिए क्योंकि हायर पीएच पे ये बढ़ता है। टेम्परेचर भी 26 डिग्री के आसपास रहे, हालांकि ये आपके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन हायर टेम्परेचर पे ये बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से पनपता है। अमोनिया एक ppm से कम हो, नाइट्राइट ज़ीरो हो तो बेहतर, और कार्बन डाइऑक्साइड घुलित अवस्था में चार ppm से कम हो। और प्रॉपर सैनिटरी प्रोसीजर्स जो है वो आप पूरा पालन करिए पूरे फार्म पर, पूरे प्रोटोकॉल्स हैं इसके, इस पर एक अलग से वीडियो हम बना देंगे। तो ये सब कुछ जानकारी थी इस columnaris disease के बारे में। आप लोग इसको पालन करें और जो आप ट्रीटमेंट का चयन करें वो बिल्कुल एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए, और अपने फार्म के जो मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं उनको इवेलुएट करिए और ये तय करिए कि ये बीमारी दोबारा आपके फार्म में मत आए। इसके लिए जो भी डिज़ाइन में, प्रोसीजर में, प्रैक्टिस में आपको चेंज करना है वो ज़रूर करें और बीमारी से बचें, ये बहुत ज़रूरी है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक है ड्रॉप्सी, और इस वीडियो में आपने कुछ नया सीखा है, नया हासिल किया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।